दिनांक 5 फ़रवरी से 15 फ़रवरी ग्रह निष्पाप यज्ञ का आयोजन प्रयागराज कुंभ की जो माघ मेला की जो त्रिवेणी का जो संगम क्षेत्र है वहाँ पर होने जा रहा है। यह आयोजन आपके हर ग्रह को निष्पाप करने के लिए है। सूर्य, चंद्र, शनि, राहु, केतु, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, किसी भी ग्रह को आइए भाग लीजिए और अपने जीवन को धन्य करिए। नमस्कार, देख रहे हैं आप jyotish zara hatke, मैं हूँ आपके साथ आपका Astrofriend santosh santoshi. ग्रह निष्पाप यज्ञ 5 फ़रवरी 2024 से 15 फ़रवरी 2024 तक प्रयागराज की संगम तट पर, त्रिवेणी के तट पर आयोजित होगा। किसी भी ग्रह, चाहे जो ग्रह हो, आप लोग को जानकर ताजुब होगा कि बृहस्पति जब मारकेश बनता है तो नाश हो जाता है। अर्थात हमारी कुंडली के अनुसार 3 से 4 ग्रह सौम्य और शुभ ग्रह भी पाप फल देते हैं, अर्थात पाप ग्रह की श्रेणी में आ जाते हैं तात्कालिक रूप से। ध्यान दीजिएगा, तात्कालिक रूप से। जैसे तृतीयेश है, थर्ड हाउस का स्वामी, मकर लग्न है, मकर राशि है, ऐसे लोगों को बृहस्पति कभी भी अच्छा फल दे ही नहीं सकता, क्योंकि थर्ड हाउस और ट्वेल्थ हाउस बारहवें घर का स्वामी है। इससे हम अच्छे फल की उम्मीद कर ही नहीं सकते। मकर लग्न हो और गुरु सा, गुरु सातवें में बैठ जाए, भाई साहब कोई माई का लाल तलाक रोक नहीं सकता है। और तलाक अगर रुक भी गया एक परसेंट, एक परसेंट रुक भी गया तो दाम्पत्य जीवन नाश होकर के रहेगा, छिन्न भिन्न हो जाता है। हाँ, चंद्रमा पर भी थोड़ी सी स्थिति पर भी निर्भर करेगा, क्योंकि चंद्रमा ही सप्तमेश होगा। मैं बता रहा हूँ कि गुरु यहाँ पर पाप ग्रह बन जाता है। गुरु कहीं पर भी बैठ जाए उस भाव का तो नाश कर ही देता है, स्थान हानि करता है, लेकिन मकर लग्न के लिए तो और भी ज्यादा दोषपूर्ण होता है। ठीक इसी प्रकार तुला लग्न हो, यहां पर भी बृहस्पति तृतीयेश होता है और षष्ठेश होता है, छठे का स्वामी होता है। ये दोनों भाव तात्कालिक रूप से महाअशुभ होते हैं। तो तुला लग्न और मकर लग्न का हमने एग्जाम्पल दिया, ऐसे तमाम बहुत होते हैं। जैसे सूर्य है, मीन लग्न हो, सूर्य छठे भाव का स्वामी होगा। तो आप सबको अपने इन ग्रहों की शांति, इन ग्रहों को निष्पाप कराने के लिए तुरंत संपर्क करना चाहिए। मैं कहता हूं सारे ग्रहों का मत कराइए, इस साल एक ग्रह का करा के आप देख लीजिए, हमें आजमाने के लिए देख लीजिए। आप देखिए कि santosh santoshi जो कहते हैं वो उसमें दम कितना है। आजमा लीजिए एक बार, खेल जाइए, इसके बाद नहीं असर होता तो करिए ना बदनाम, हम कहां मना करते हैं, हम तो पब्लिक डोमेन के आदमी हैं, हम तो बैठे हैं, हमारा कमेंट भी हम कभी बंद नहीं करते हैं कमेंट। आप कमेंट करिए जो करना है, आप कमेंट पढ़िए जाकर के, हमें जानने के लिए आप कमेंट पढ़ लीजिए जाकर। एक दो आलोचनाएं मिलेंगी और वो भी जो ज्योतिषी हैं वो छद्म भेष धारण करके हम पर उंगली उठाने आ जाते हैं, वो ज्योतिषी होते हैं, अलग-अलग आईडी बना करके वो करते हैं। तो अगर एक हज़ार में एक दो कमेंट ऐसे मिलते हैं तो आप उन्हें समझ जाइएगा कि वो कौन लोग हो सकते हैं। हाँ, सौ में नब्बे कमेंट ऐसे मिल जाए तो आप हम पे विश्वास कभी ना करिएगा। तो सत्ताईसवां साल लग गया है इस क्षेत्र में, हल्के में तो आप ले ही नहीं सकते हैं। नया शोध है ये, ये बड़ी बहुत बड़ा शोध है ये, और ये नया शोध प्रकृति की कृपा से आया है। ये शनि का वर्ष है तो आ गया बस दिमाग में और हम पहुंच गए संगम तट पर इसको खेलने के लिए। तो आप लेट मत करिएगा, बहुत सीमित संख्या में सीट्स हैं हर राशि के लिए। आपकी राशि के अनुसार तृतीय और छठे, आठवें और बारहवें, इन चार ग्रहों की शांति तो तुरंत करवा लीजिए। शांति नहीं है, ग्रह निष्पाप है। गंगा में हम ग्रहों को नहलाएंगे, कैसे नहलाएंगे ये रहस्य है, ये तांत्रिक रहस्य है। इससे पर्दा हम जो फीस जमा कर देगा, जो बुकिंग करा लेगा, उसको हम बता देंगे कि कैसे हम क्रिया करेंगे। बाकी तो ये रहस्य रहेगा ही, ये तो हमारा शोध है, हम काहे पब्लिक डोमेन में बता दें ग्रह निष्पाप यज्ञ के विषय में। तो आप तुरंत nine three five four six one nine two five zero पर तुरंत व्हाट्सएप करिए और करके इमीडिएट बुकिंग करा लीजिए। सीट्स हम सीमित रखे हैं क्योंकि ज़्यादा वहाँ पर रहने की व्यवस्था आप समझ ही सकते हैं, वहाँ पर माझा है, रेत है, तो बस गिना चुना लोग रहेंगे, तो ज़्यादा समय नहीं है। मेरे ख्याल से 30 जनवरी तक अगर आप बुक करा लेते हैं तो बस यही लास्ट है, इसके बाद तो हम वहाँ पर व्यवस्था में लग जाएंगे। 5 फरवरी से 15 फरवरी ये आयोजन रहेगा। शुक्रिया, धन्यवाद। आपको आज समझा दिए हैं तो देर मत करिए, इसे अंतिम पुकार समझ करके अपना नाम रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। धन्यवाद। जय माँ गंगे, जय श्री कृष्णा, श्री राधे।